नमस्कार दोस्तों, निफ्टी चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कहा था वैसे ही FINNIFTY में भी 19,233, 246, हालांकि अच्छी तरह टच तो नहीं हुआ, हल्की हल्की शेडो वहां पे जरूर आई और हमें 19,000 की कॉल खरीदने का मौका मिला। और हमें क्या क्या मिला, 19,345, 393 और 450 तक के टारगेट हमें देखने को मिले। तो आइए अब हम आते हैं रुपये पर कि रुपये में हमने क्या करना। देखिए मैंने यहाँ पे आपको रुपया खरीदवाया था, यहाँ पे तकरीबन 82,555 के ऊपर, यहाँ से सीधा हमारा टारगेट हिट हुआ। और यहाँ पे मैंने कहा था अपना प्रॉफिट बुक कर लेना और यहाँ पे अब आपको सेल कर देना चाहिए। 82.90 के आसपास सेल कीजिए और ऊपर स्टॉप लॉस लगाइए मेरे हिसाब से ये वाला, ए, ये 83 का आपको एसएल लगाना चाहिए चार्ट के अकॉर्डिंग। हाईएस्ट टू हाईएस्ट 83 निकल के आ रहा है पिछले एक दो महीने का, तो 83 आपका मतलब 10 पैसे का स्टॉप लॉस होना चाहिए। और नीचे फिर से आपको टारगेट मिल सकते हैं 82.77 और 82.55 और नीचे की ओर आपको 82.36 और 82.45 तक के टारगेट मिल सकते हैं। तो ये था, हमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ इस रुपये में। तो आइए अब हम आते हैं स्टॉक्स पर। तो स्टॉक्स में अगर देखें तो वही जो मैंने पहले स्टॉक दे रखे हैं वही सेम मैं रिपीट करूंगा। 992 के ऊपर बुलिश पैटर्न लगातार बना हुआ है और 1100 ऊपर रेजिस्टेंस है। एयू बैंक देखिए 733 से एग्जैक्टली इसने सपोर्ट फिर से ली, क्योंकि 733 काफ़ी अच्छा लेवल है, वहां से ब्रेकआउट आया हुआ है और ऊपर की ओर 849 इसका टारगेट है। तीसरा स्टॉक जो निकल के ऊपर के आया बड़ी तेजी से वो आया रैमको सीमेंट। रैमको सीमेंट ने 832 के ऊपर भी ब्रेकआउट दिया बड़ा जबरदस्त, ऊपर टारगेट 855, 868, 874 और 899 ये चार्ट पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो आइए अब हम आते हैं FINNIFTY पे। तो FINNIFTY में अगर हम देखें तो FINNIFTY में क्या करना है, FINNIFTY में बार बार आपने 19,233, 265 के पास आए तो 19,000 की कॉल लेनी है। अगर 20 एमए पे भी आए तो 19,000 की कॉल लेनी है। चाहे ऐसा कर लो, यहाँ दो लोट ले लेना, यहाँ दो लोट ले लेना, ठीक है, ऐड कर लेना, और जहाँ एवरेज आए वहां से फिर दो लोट निकाल लेना, और पर यहाँ नीचे स्टॉप लॉस 19,199 रखना है। जिनके पास कैपिटल कम है वो 19,265 के नीचे अपना स्टॉप लॉस रखो और एक 20 एमए के नीचे भी 5-5 मिनट के तीन कैंडल का स्टॉप लॉस रखो।
बाकी जिनके पास कैपिटल ज़्यादा है वो दो लोट यहाँ बाय करो, दो लोट यहाँ भी बाय करो, क्योंकि 20 एम तक के डिप को भी बाय ही किया जाएगा। और ऊपर टारगेट 19,300, 358, 377, 420, 445, 470 और ऊपर 19,510, ये आपके टारगेट होंगे। जैसे ही 19,488, 19,510 ये एरिया आता है तो आपको यहाँ पे पुट लेनी चाहिए और स्टॉप लॉस रखना है 19,510 का। और जैसे 19,510 के ऊपर पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल क्लोज होती है तो आप फिर कॉल भी ले सकते हो। बाकी पुट के टारगेट भी बता देता हूँ, जो पुट आप यहाँ लोगे जिसका एसएल ये होगा 19,510, उसके टारगेट नीचे की ओर वापस वही 19,469, 19,445, 420, 377 और उसके बाद 19,358, 307 और 265 तक के टारगेट आपको मिल सकते हैं। तो ये थे डाउनसाइड। और अगर 19,510 के ऊपर 5-5 मिनट की तीन कैंडल क्लोज होती है और हम 19,500 की कॉल लेते हैं जिसका स्टॉप लॉस यही 5-5 मिनट की तीन कैंडल नीचे हो गया स्टॉप लॉस, तो टारगेट होगा 19,540, 553 और 580 तक के टारगेट आपको मिल सकते हैं। 580, 630, थोड़ा सा नोट कर लो ये वाले, मैं बता ही देता हूँ। 580, 630, 668, 680 और आपको ऊपर 19,900 तक की रिट्रेसमेंट देखने को मिलेगी। ये टारगेट आप सारे नोट कर सकते हैं। 19,835, 893 और 922, ये ऊपर के सारे टारगेट हैं जो कि आप नोट कर सकते हो। अगर फिर भी कल मार्केट अगर 19,510 के ऊपर निकलती है या नहीं, मैं यहाँ तक के टारगेट तो आपको अच्छी तरह बता देता हूँ। 19,540, 550, 580 और 630 यहाँ तक अगर इससे आगे निकलती है तो मैं थोड़ा सा रिवाइज करूंगा टारगेट्स को और टेलीग्राम पर आपको बता दिए जाएंगे। जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए, नीचे फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया उसे क्लिक कीजिए। उसके अलावा डीमैट अकाउंट के जो लिंक है उन्हें भी क्लिक करके अपना डीमैट अकाउंट खोल सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।